हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक टो माई चैनल तो फ्रेंट्स आजम बनाने जा रहे हैं मदर्स डे स्पेशल रेसिपी और ये रेसिपी बहुत ही सिंपल है मतलब घर के सामानों से आप इजली बना सकते इसमें आपको बाहर से कुछ भी लाने के जरूरत नहीं है तो चलिए फट भी बाहर से ताइट रहें वैसा आम खाटा भीनि तो यहां पर मैंने यहां को ऐसे रफ्ली चॉप कर लेंगे किसी बीतर से उसको कट कर लेना है कोई साइस की जरूरत नहीं एक छोटा या कैसे भी तो रफ्ली मैंने इसको एक चौप कर लिया चौप करने के बाद हम इसको म हाफ कप यहाँ पे मैंने पीसी हुई चीनी डाली है और यहाँ पे मैंने यह ओयल डाला है यह भी वन फोर्थ कप ओयल है यह मैंने रिफाइन ओयल डाला है और इसको अच्छे से हम पहले मिक्स कर लेंगे पूरे अच्छे से हम बीट कर लेंगे तो यहां पे मैंने चीनी और आम के पल्प और रिफाइन को अच्छे से मिक्स कर लिया है मिक्स करके ले लेंगे उसके बाद फिर हम क्या करेंगे इसमें एक छन्नी लगाएंगे और यहां पर मैंने एक कप मैदा डाला है, उसके बाद थोड़ा सा और यहां पर मैदा डालेंगे, एक कप और उससे हाँ, मतलब डेड़ कप से थोड़ा ही सा काम है, तो यहां पर मैंने यह डेड़ कप मैदा डाल दिया है, उसको भी हम चान के ले लेंगे, तो यह देखे चा mix कर लेंगे इसको mix कर लिया है तो यहां पर यह भी बहुत इसमें । होड़ा समय ने इसमें । नाया है ओड़ा-थोड़ा करगे पिर यह ता कि तó कि यह भी थोड़ा थीक था तो इसको मैंने ऊट्रप पतला करने के लिए थोड़ा सा दूद डाला है नौर्मल रूम टेंप्रेचर पर दूद है गरम करके ठंडा कर लिया हुआ इस पर यहां पर मैंने थोड़ा सा औरेंज फूड कलर डाला है जिससे इसका कलर बहुत अच्छा आता है तो यह देखिए उसके बाद मैंने इसमें डाला है पूरा एक सैशे इनो डाला है यह नौर्मल जो हम इनो यूज करते हैं बेकिंग में बनाने में वही है उसको एक्टिवेट करने के लिए यहां पर मैंने मैं डाला है और उसके बाद भी प्रेजनी को मिक्स कर लें दालने के बाद हमको बहुत ज्यादा नहीं है बस उसको हमको मिक्स कर लेना एक ही डानी इक सकर नाना है मैं मैंदे जो हम घर में जो यूज करते है ना समान मैदा हमारे पास होता ही है मैंगू का तो सीजन ही चल रहा है बस यही सारी चीज़ हम ले लिए और इसको हम टैप कर लेंगे ताकि जो एर बबल सो निकल जा उसके बाद मैंने एक कडाई रखी है और उसमें एक स्टैंड रख दिया उ इसके बाद हम ढख देंगे प्रीटेड कड़ाई है पहले से मैंने गरम होनी के लिए रख दिया था 10-15 मिनट उसके बाद फिर मैंने यहां पर आदा कब मैंगो लिए है और उसको अच्छे से पीस लिया है फिर मैंने यहां पर कडाई रखे उसमें थोड़ा सा पानी डाला और यहां पर दो चमच पीसीवी चीनी और इसको मिक्स कर लेंगे उसके बाद फिर हम जो मैंगो का पल्प बनाके रखे हैं अभी पीस के रखे थे थे ना वो भीसमें एड़ कर देंगे तो mango puri add करने के बाद हम इसको अच्छ से मिला लेंगे अभी आपको लगएगा ये अच्छ से mix नहीं हो रहा है बट ये थोड़े देर आप इसको चलाएंगे न तो अच्छ से mix हो जाएगा और इसको हमको 5-7 मिनट अच्छे से पका लेना है पका लेंगे न तो उसके बाद इसका कलर थोड़ा सा शाइनी हो जाता है और आपको पता चल जाएगा ये मतलब 5-7 मिनट तो लगी जाते हैं तो ये देखें मेरा 5-7 मिनट हो गया है अब इसको चान लेंगे ताकि जो थोड़ी बहुत गुटलिया वगयरा हो न वह भी निकल जाए बिल्कुल स्मूथ सामको ये बैटर मिले है अग्चुली हम ये मैंगो का गिनाश मना रहे थे हैं तो ये देखें बलकुल ये हमारा इसमें कॉन फ्लोर भी नहीं डाला है मैंने सिंपल मैंगो है और शुगर है और कुछ भी नहीं है तो यहां पे हमारा केक भी चेक कर लेंगे हुआ है कि यह देखे साइट से तो पग गया है अब हम बीच में चेक करेंगे लेकिन बीच में मुझे थोड़ा सा अभी कच्छा लग रहा था इसलिए मैंने 10 मिनट और बेक हो अब हम इसको बाहर निकाल लेंगे और थोड़ा थंड़ा होने के लिए रख देंगे देखे साइट भी अपने से छोड़ दिया है थोड़ा साइट से ऐसे कर लेंगे और थंड़ा होने के बाद ही हम इसको निकाल करेंगे नहीं तो केक टूट भी सकता है तो यह देखे मैं को बेकरी की कोई क्रीम की भी ज़रूरत नहीं है इसके बाद में उपर की लेएर को वो मिस्स में डाल देंगे ऐसे लगा देंगे उपर से और फ्रेंड्स बहुत यह में आप मदर्स डे पर अपने मदर को सप्राइज कर सकते हैं बिल्कुल कुछ भी आपको बाहर से लाने की भी जरूरत नहीं है यह अपर अच्छे पूर कर लिया है इसको हम अच्छे से फयला आके और आपको लग रहा है कि घर पर बनाया हुआ केक है बहुत टेस्टी भी लगता है उसके बाद फिर मैंने यह जो उपर वाला पार्ट निकाल ले थे ना उसको मैंने एक बापि मिक्सर में चला लिया है उस